नमस्का सात्यों आप सरी का स्वागत है आपके अपने चैनल इंदल जी में तो दोस्टो आज आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट चैप्टर दोस्तो अलंकार इसको दोस्तो आज हम पूरा कंप्लीट करेंगे तो बस आपको वीडियो पूरा देखना है दोस्तो ये इसी तरीके से हम इस वीडियो को बनाएंगे दोस्तों क्योंकि दोस्तों इसमें क्या होगा आपका एक ही वीडियो में पूरा झोपलिट हो जाएगा धस्तों वोल्ट कराते सको तो घ्लिए ऊंपर कामेंट कर दो सब्धिन करके और कमेंट करके वता दें तो जोएंगे थिलिक पर देंगे एग। अगर चैनल सब्सक्राइब ने किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिए तो स्टार्ट करते हैं अलंकार यानि दोस्तों आवुशड अलंकार का दोस्तों एक अर्थ होता है आवुशड भी कहते हैं यानि कि आवुशड दोस्तों क्या होते हैं जो गहने होते हैं आपने देखा है वो यानि काब्बे की सोबा बढ़ाती है अब दोस्तों जो आवुशड होते हैं वो तो किसी मानव की सोबा बढ़ाते हैं अब दोस्तों अलंकार जो होते हैं वो काब्वे की सोवा वड़ाते हैं यानि ऐसे सब्द जो दोस्तों काब्वे की सोवा वड़ाते हैं अब पहले प्रवर्तक दोस्तों आचाज़ा है भामा जिनका दोस्तों ग्रंत था काब्वेलंकार अब दोस्तों दूसरे प्रवर्तक ड धर्म शोवा कारक धर्म यह सब दोस्तों आप नोट कर लें या फिर आप इसको दोस्तों पढ़ते हुए चलें पीडियाफ हम आपको प्रोवाइट खरा देंगे टेलीग्राम चैनल पर तो अज दोस्तों आगे चलते हैं क्या दिया हुआ हिंदी के कवी केशवदास अलंकारी वादी कवी थे आप शे दोस्तों कुश्चन पूछा जाएगा कि जो हिंदी के कवी केशवदास थे वा किस से सम्मंदित थे कैसे कवी थे तो अलंकार वादी कवी थे दोस्तों केशवदास दोस्तों अब चलते हैं नेक्ट पर तो आचारा भामा के अनुसार अलंकार काब् आत्मा किसने बताया है आचार भाम है तो दोस्तों इस तरीके से भी कोश्चन आपके आ सकते हैं तो अब दोस्तों हम पढ़ते हैं अलंकार यानि कि जो शोवा बढ़ाए अलंकार रहे जिसकी सोवा बढ़ाए अब दोस्तों इन दोनों में अंतर है देखें अलंकार क्या होता जो सोवा बढ़ाए और दोस्तो अलंकार रहे क्या है जिसकी सोवा बढ़ाई जा रही है उसको दोस्तो हम क्या कहेंगे अलंकार तो अब दोस्तो अलंकार हमारे कितने प्रकार के होते हैं तो तीन यह आपके हो जाएंगे कौन-कौन से तो सब्दा अलंकार, अर्था अलंकार, अब दोस्तों सब्दा अलंकार सब्द पर आदारेत होता है अर्था अलंकार अर्थ पर आश्रेत होता है यानि कि आदारेत होता है अब दोस्तों सब्दा अलंकार के भी दो हैं कौन-कौन से अनुप्रयास अलंकार, यमक अलंकार और सिलेस अलंकार अब दोस्तो इसको दुबारा से पढ़ें अलंकार के कितने बेद होते हैं दोस्तो तीन सब्दा अलंकार, अर्था अलंकार, उव्या अलंकार ये दोस्तो आपको याद हो गया हुआ सब्ड़ालंकार में सब्ड दिया हुआ तो जो किस पर आधा रीत है सब्ड पर आधा रहता अर्थालंकार में दोस्टो अर्थ पर आधा रहता है यानि कि अर्थ intéressant है अब दोस्टो सब्ड अलंकार में फिर हमने तीन बागों के बाटा कैसे अनुप्रयास यमक और सिलेस अब दोस्तों चलते हैं नेक्ट यानि अब सब्दालंकार को हम पढ़ेंगे किसको दोस्तों सब्दालंकार को हम पढ़ेंगे तो यह दोस्तों क्या मुख्य तीन परकार के होते हैं यह हम पीछे पढ़के याएं दोस्तों सब्दालंकार कितने प विप्सा पुन रोक्ती प्रकास को भी सवदालंकार कहते हैं तो क्यों तो हमारे यह थी नहीं है अनुप्रयास यमक सले आब हम चलते हैं दो appreciate अनुप्रयास अलंकार यह तो अनुप्रयास अलंकार दोस्तों यह जो अनुप्रयास अलंकार होता है यह जहां पर समान वर्णों की आवरती बारवार हो अनुप्रयास अलंकार कहलाता है यानि दोस्तों एक ही जो बर्ण होता है वह दोस्तों हमने आपको बताया है कोई एक अ तरूबर बहु छाए तो अब इसमें ता जो सब्द है वो हर किसी में दिया हुआ बारवार आ रहा है दोस्तो ता यह पर आपको देख रहा हुगा दोस्तो तो यह तरनी तनुजा ठट तम्हाल तरूबर बहु चाए तो यह हमारा कैसा हो जाएगा अनुप्रयास लंकार हो जाएगा अब दोस्तो अनुप्रयास लंकार के भी वेद है कौन-कौन से पाँच वेद हैं दोस्तो इसके अनुप्रयास लंकार के यानि कि छेका अनुप्रयास ब्रत्य अनुप्रयास लाटा अनुप्रयास स्रंतिया नुष्प्रियास और अन्तिया नुप्रियास दोस्तों ये हमारे पांच हो जाएंगे अब इनकों हमें के करके दोस्तों पढ़ते हैं तो छे का नुप्रियास पराते हैं पहले छे का नुप्रियास क्या होता है दोस्तों छेका अनुप्रियास अलंकार तो पढ़े वै अनुप्रियास जहां पर एक या अनेख वर्णों की सवरूप वा किरम से एकी वार आपरतियों अर्थात वै वर्ण किरम से दो वार आई यह जिआ दुस्तो करन्द से कितनी वार राये और जैसे की शिपेंदिया हुआ है बंदुओ्डू गुरूपद पधुम् पराङः सु रिछिस शुवष्ष सरज् अनु राधा सुटस्तो एक एक वर्णों की शुरूबद करम से एक ही बार आक विरती जैसे दोस्तो पद या पर जो दोस्तो आ गया फिर दा भी हमारा रिपीट हुआ है यहाँ पर दोस्तो सू यहाँ पर सर रिपीट हुआ है यहाँ पर रह यह रह रिपीट हुआ है तो इस तरीके से दोस्तो जब आए तो वह हमारा क्या होगा छे का अनुप्रियास और दोस्तो आप क continue देखें तो चलते हम next पर तो दोस्तो अब आता है हमारा ब्रतियानुप्रयाश यह कैसे होता है दोस्तों जहांपर एक या अनेक वर्णों की अनेक वार आपड़ती हो एक या अनेक वर्णों की अनेक वार यान दोस्तों एक अक्षर केई वार आई तो जैसे कलावती, केलीवती, कलिंदजा अब दोस्तों यह जो का है हमारा इसमेवी का, इसमेवी का, इसमेवी का तीन वार आया है दोस्तों लावी हमारा दोस्तों तीन वार आया है तो यह हमारे बार बार आ रहे हैं क्यांऄे दोस्तों का है जहां पर एक या अनेक वरनों दो कि यह तो कोई एक वर्ड या अनेक वर्ड कि उस्में दो कैसे दोस्तों इसकी तीन वार आप बिरती हुई है तो अब हम चलते हैं आगे लाटा अनुप्रियास पर आते हैं अब दोस्तों लाटा अनुप्रियास को पढ़ते हैं तो यह क्या दिया हुआ है इसे सब्दा अनुप्रियास भी कहते हैं इसे दोस्तों क्या कहते हैं सब्दा दो बार आएं अर्था जहां पर एक जैसा सब्द समू एक से अधिक बार आता है किन्तु अन्वे करने पर ब्रामचिन या किसी नवीन वर्ण के आ जाने से पूरा का पूरा अर्थ विप्रित हो जाता है अब दोस्तों क्या है इसका मतलब समझें यानि कि सब्द कोई सेम आ र जो जाएगा और दोस्तों लाटानु प्रयास को सब्दानु प्रयास भी कहते हैं तो देखते हैं दोस्तों एक जाम पर इसका तो क्या दिया हुआ है रोको मत जाने दो यानि कि यहां पर कॉमा लगा हुआ हुआ है रोको मत जाने दो यानि रोक लो इसका मतलब दोस्तों क् दोबारा पढ़ें जब आपकी समझाए रोको मत जाने दो तो दोस्तों इसका मतलब क्या हुआ है रोक लो अब दोस्तों इसमें क्या है तो कौमा यहां पर लगा हुआ है सब्दों दोस्तों सेम है इसमें भी रोको मत जाने दो इसमें भी रोको मत जाने दो लेकिन दोस्तों ह हब बोलने का तरीका है इसे बदल गया है रोको मत जाने डो यानि इसका मतलब क्या है जाने दो और उपर वाले हैं दोस्तों रोको मत जाने दो जाने दो अब और एक्जामपल देखती है जैसे की पूट का पूट तो कादंसंच आए Solz सन्च है जो इसका मतलब क्या है जब पूट कपूट है तो क्या धन खटा करें और जब दोस्तों पूट सपूथ है य navy अच्छा तो भी क्या धन खटा करें इसकेले ख़गे दो स्टों तो इस तरीके से हमारा हो जाहागा कौनसा दोस्तों लाटानु प्रयाश्त्व 어 जब किसी एकी वर्ण के वर्णों का उच्छारंण कैई वार हो जैसे दोस्तो दीन नात थे तो दोस्तो द औन न यह हमारे एकी वर्ण में आते हैं तो इनका दोस्तो दो बख और रगवा है तो चलते हैं और देखते हैं डूस्तो अब आता है। हमारा कौन स् utilizz कंसा जहां कब्व्दे, के सब्धों के अंत में समान स्वरियां वेंजन दोनों मैं से कोई अन्तियानुप्रियास होता है यानि दोस्तों इसको पढ़ें तो क्या दिया हुआ है पवन्तने हरन मंगल मुर्ति रूप राम लकन सीता सहित हिर्दव बसहू सुर्भूब दोस्तों यह आप पढ़ सकते हैं तो अब हम चलते हैं दोस्तों पर हमारे हो जाते हैं यह जदा इंपोटेंट नहीं है दोस्तों जो पूछे जाते हैं वो हम देखते हैं यमक अलंकार पर आती हैं यह दोस्तों आपका बहुत ही इंपोटेंट है तो क्या दिया हुआ है जहां पर ही सब्द की दो या दो से अधिकवार आबिरती हो किन्तु उसका अर्थ अलग अलग हो जाए वहां यमक अलंकर होता है जहां पर एक ही सब्द की दो या दो से अधिकवार आबिरती हो किन्तु उसका अर्थ अलग अलग हो जाए वहां यमक अलंकर होता है देखें दोस्तों कैसे तो दोस्तों दिया हुआ है काली गटा का गमंद गटा क्या दिया हो दोस्तों काली गटा का गमंद गटा तो अब दोस्तों यहां पर गटा क्या है दोबर दिया हुआ है गटा और गटा यानि काली गटा यानि दोस्तों बादल को कहेंगे हम काली गटा काले बादल गमंड गटा यानि दोस्तो कम हो गया गटने से दोस्तो इसका तात पल रहे यानि इसका मतलब क्या दिया हुआ है दोस्तो ये इसको दोबारा पढ़ें आप जहाँ पर सब्द की दो या दो से अधिक बार आप बिरती हो कि उसका अर्थ अलग अलग हो यानि दोस्तो एक ही सब्द दो बार रेपीट हो यानि एक ही सब्द दो बार हो या दो से अधिक बार आई लेकिन दोस्तो उनका अर्थ अलग अलग हो तो वह हमारा क्या या मखलंका दोस्तो और हम उदार अरद देखते हैं और आए यानि दोस्तों ये कनक कनक हमारा कितनी वारत दो बार सुझा है। तो पहले कनक में सोना है । दूसरे में धतूरा दोनों का दोस्तों अलग-अलग करते हैं तो इस तरीक है से जब भी कुई दो सब्द एक के बाद एक रिपीट हो तो हमारा क्या हो जाए दोस्तों आपर येमक अलंपकर पर किसवा है? जो इसको परते है सब्द एकी हो अर्त ऐनेको वार हो यानि दोस्तों कोई एकी सब्द है लेकिन उसके अर्त अनेक है भहुत सारे अर्थ जैसे दोस्तों पढते हैं रहिमन बाहन पानी राक ये बिन पानी सुझ पानी गए न अबरे मुती मानूश चुम तो इसने पानी जो है ये पानी दिया हुआ हुआए यहाँ पर तो दोस्तों इसका क्या है सब्द तो एक ही है अब दोस्तो इसके अलग अलग अर्थ है यहां पर भी दोस्तो दिया हुआ यानि रहिमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन पानी गई न उबरे मूती मानो चून अब दोस्तो इसको देखते हैं यह से मंगन को देखिए पट देती बारवार तो अब दोस्तो पट का क्या आर्थ हो जाए यहां पर कपड़ा और दर्वा जाए एक पट का मतलर होता है दोस्तो कपड़ा एक क्या होता है दर्वा जाए तो हम चलते हैं दोस्तो नेश्ट कोशन पर अब दोस्तो आता है अर्थालंकार अर्थालंकार को पड़ते हैं दोस्त तो अब इसमें आ जाता है दोस्तो उपमालंकार तो अब जहां पर उपमे में उपमान की तुलना दी जाए या समानता दी जाए यानि जहां उपमे में उपमान की तुलना या समानता दी जाए दोस्तो तुमा क्या होगा हमारा उपमालंकार होता है अब दोस्तो उपमालंकार में क्या क्या चीज तो उप में उप मान सादर दर्म और बाचक सब्द दोस्तों ये चार चीज आ जाएंगी तो उप में जिसकी तुलना की जाए जिसकी तुलना की जाए उप मान जिसकी तुलना की जाए यानि दोस्तों उप में जिसकी तुलना की जाए उप मान जिसकी तु सम समान स़री जियों किसी दो दोस्तों ये हमारे हो जाएंगे अब देखती है दोस्तों इसके यानि दोस्तो चारो मौजूर ने निस अब दोस्तों चारों मैं से एकवी लुप्त हो तो लुप्त ओ उप्मा किया हो जाए Vaacaksadsradha ॅब तो अब दुस्तों यहां पर देखें मुक्ष चंद्र सा संदर है तो इसतें मुक्ष हमारा क्या हो गया उप में चंदर उपमान सा दोस्तों क्या है वाचक सा और सुंदर क्या है हमारा सादर अरधन अब दोस्तों मुक चंदर सा यानि दोस्तों मुक की तुलना की जा रही है चंदर वहां से तो अब दोस्तों यह आपकी समझ में आया होगा कि मुख तो दोस्तो हमारा क्या हो गया उप में यहां पर दिया हुआ है जिसकी तुलना की जाए तो मुख की तुलना की जा रही है दोस्तो तो यह हमारा उप में हो गया किस से की जा रही है चंद्रमा से दोस्तों यानि उपमान हो जा गए और साध दोस्तों यहां पर आ रहा है तो यह बाचक हो गया और दोस्तों कैसा सुन्दर यानि कि रंग रूप की बात हो रही है दोस्तों तो यह उसका क्या हो गए साधर दर्म तो अब उन चलते हैं दोस्तो ने तो अब ये दिया हुआ है बरसा रहा है रवी अनल बूतल तवासा जल रहा यानि कि बरसा रहा है रवी अनल बूतल रवासा जल रहा अब दोस्तो बूतल यानि जमी उपमे हो जाया दोस्तो इसकी तुलना तवा से की जा लिए दोस्तो तु हो गया तो अब दोस्तों चल रहे हैं नेक्स देखते हैं प्रती पलंकार कौन सा दोस्तों प्रती पलंकार यानि उपमा का उल्टा होता है प्रती पलंकार क्या हुदा दोस्तों उपमा का उल्टा कौन सा अलंकार है प्रती पलंकार यानि की मुक्सा चंद्र है मुक्सा चंद् जो मुख चांद है वो मुख जैसा है दोस्तों इसमें कुछ उल्टाई बात हो रही है यानि मुख चंद्र सा होता है लेकिन आपर मुख सा चंद्र है यानि कमल चरण के समाने यानि दोस्तों कमल जो है वो चरण के समाने इसमें ऐसे बात की गई है यानि दोस्तो उल्टी बात की गई है इसमें अब अन्वे अलंकार पड़ते हैं जब उसी की तुलना उसी से करें यानि दोस्तो जैसे कोई बस तु है उसकी तुलना उसी से की जाए कोई बैकती है उसकी तुलना उसी से यानि दोस्तों राम से राम है, सिया से सिया, कमल के समान कमल है, भारत के समान भारत है, मुक्ख मुक्सा ही है, यह तो दोस्तों हम बोलते हैं, तो यह कौन सा होता हमारा अन्वे अलंकार, अब दोस्तों चलते हैं, इंपोटेंट रूपक अलंकार पर कौन सा रूपक अलंकार, जब उपमे में उपमान का वेद रहित आरोप कर दिया जाए यानि दोस्तो जब उपमे में उपमान का वेद रहित आरोप कर दिया जाए तो दोस्तो अब इसकी कंडिशन जल ही जीवन है अब दोस्तो किसी ने बता दिया एकदम 100% वात कह दी कि जल ही जीवन है और जलके वे नहीं ना कुछ नहीं है के जिसमें भूजाए है हमारा रूपख लंकार अब दोस्तो के रहा है मुखछंद्र है मुखजंद्र है यानी चंद्र मा को भी मुख़द दिया तो ये एकदम भेद रहए, आरोप कर दिया आरुपित करता है यानि चरण कमल है यानि दोस्तों चरण है वो कमल है एक डम कह दिया उंट रेगिस्तान का जहाज है दोस्तों ये हमारे क्या हो जाते हैं रूपक अलंकार अब दोस्तों आता है उत्परेच्छा अलंकार कौन सा उत्परेच्छा अलंकार जब उपमे में उत्प्रेच्छा अलंकार होता है वह पर कौनसा दोस्तो उत्प्रेच्छा अलंकार होता है जैसे दोस्तो मनू मानो जनू जानो मनू जनू आदी ये सब चीज दोस्तो हो तो हमारा कौनसा हो जाता है उत्प्रेच्छा अलंकार यानि मनू मानो जनू जानो मनू जनू आदी य जैसे चरण मानो कमल हैं, यानि दोस्तों इसमें हमने मान लिया, चरण को कमल मान लिया, यानि चरण मानो कमल हैं, दोसा देखते हैं दोस्तों, उस काल मारे करोध की तनकापने लगा, उसका मानो हवा के बेख से सोता हुआ सागर जावन, दोस्तों इसमें मानो आ गया, तो हमा नहीं हो कि अमक वस्तु उपमें है यह उपमान है जैसे जहां पर भी Pat 서빉 संद्रेर किस्थति हो वहां पर संद्रे अलंकार होता है यहानि वह संदें तो वहां पर दोस्तों कौन सा होता है हमारा संदे अलंकार होता है बाचक सबस दोस्तों कौन से या की की हो आदी आ की की हो तो दोस्तों अब जैसे कोशन एक्जामपल दिया हुआ है चरण है या कमल अब दोस्तों हमको यहीं नहीं पता चला कि चरण है या कमल किस की तुलना की नहीं जा रही है दोस्तो यहीं नहीं पता चला कि कौन की तुलना किसे की जा रही है तो यह हमारे दोस्तो क्या हो जाएगा तो यह हो जाएगा संदे अलंका और दोस्तों यहाँ पर मुके या चंदा दोस्तों यही नहीं पता उपा रहा कि यह मुके की चंदा तुलना ही नहीं उपा रही साप है या रसी क्या दिया हुए दोस्तों साप है या रसी यह हमारे किसमें आते हैं हमारे आंसे संदे आल्गकर में, मध्भरिण का, अलप जल्मय यां विफल लगुल मन. हमिन तो यहां यहां पर दिया हुआ है, यह क्या हुआ होजा है हमारे संदे.ोग चलते हैं दोष्टो अगे, तो अब दिया हुआ ब्रांती मान आलंकर, कौन सा दोस्तो ब्रांती मान अलंकार तो इसमें क्या कह रहा है जहां पर ब्रहम या ब्रांती के कारण उप में कोई उपमान मान लिया समझ लिया जाता है यह दोस्तो ब्रहम हो गया कोई ब्रांती हो गई दोस्तो जिसमें उप में कोई उपमान मान लिया जैसे दोस्तो इसमें बाच देख कर सोच कर मान कर जानकर बिचार कर आज जैसे दोस्तों एक्जम्पल दिया हुआ है मुख को चंद्रमा समझ बैठा मुख को चंद्रमा समझ बैठा चरण को कमल समझ बैठा चरण को कमल समझ बैठा यहां दोस्तों समझ यहां पर आ रहा है यहां पर भी तो यह कैसा ब्र लिखने जाने कि की घाए जीव जाएं जीवित बस्तू की किल्पना की जाएं जैसे जहां अमानव में मानविया गोड़ आजाएं यानि दोस्तों कोई ऐसी बस्तू जो जीवित नहीं है लेकिन किस की दोस्तों काम कर रही है किसी जीवित वस्तू की यानि किसी जीवित व्यक्ति का काम कर रही है तो यह चीज क्या हो जाएंगी दोस्तों मान भी करा अलंका जैसे उधार पर रहेंगे आपकी समझ माया जाएका दीवारों के भी कान होते हैं तो दीवारों के खान आपने देखा है तो ऐसा नहीं है दोस्तो तो दीवारों के खान होते हैं तो यानि दोस्तो जो मानवी है जो दोस्तो मानव कर सकता है तो कान तो दोस्तो मानव के होते हैं लेकिन यहाँ पर दीवारों के देखा है जब भी दोस्तो ऐसा हो तो मानवी अल कowania कु attendance यह मानवी कहरण अलंगार होता आफ दोस्तो बिरूद आवास अलंकार जहां बास्तिविक बिरूद नहीं होते हैं जहां बास्तिविक बिरूद नहीं होते हैं हमस्तों किसी से कुछ ऐसा बोलते हैं हम उसके तारिफ भी नहीं करते कुछ ऐसा बोल जाते हैं जो दोसह ब्रोध भी हो जाता है जैसे कि यहापर दाग अच्छे है तो दोस्तों हम यहाँपर दाग को अच्छे भी बता जा रहा सा लेकिन दाग को अच्छे होते हैं अब दोस्तो जैर मीटा है जयर कोई मीटा होता तो जब भी ऐसे सब्दाओं तो बbuzधवास अलंका लगाते हैं जैसे डाइ अच्छा प्रेम का पड़े सुपन्डित होई तो अब दोस्तों चलते हैं प्रेम का चड़ाई तो अब यह दिया हुआ है अतिस्योक्ति अलंकार क्या अतिस्योक्ति अलंकार पड़ते हैं किसी भी बात को बहुत बड़ा चड़ा कर पेश करना उस पर विश्वास ना किया जा सके किसी भी बात को बहुत बड़ा चड़ा कर पेश करना उस पर विश्व बाद ना किया यासे यानि दोस्तों किसी भी बात को बहुत बड़ा चड़ा कर कहते हैं ना से की मानना बहुत बड़ी बड़ी बात है करना उसी तरीके में दोस्तों आती है यह तो यहां पर क्या हो जाता है हमारा अतिशोक्ति अलंकार तो दोस्तों यह दिया हुआ है कन गुरिया की मुंद्री कंगन हुए सुका हिया हाल भी भारी यानि दोस्तों सुका सा जो है इसका मतलब आप समझ सकते हैं भी भारी है दोस्तों इस तरीके से कोई बहुत बड़ा चड़ा कर दोस्तों बात है कहीं जाती है तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं दोस्तो अतिस्योक्ति अलंकार को अब दोस्तो आता है आपका कौन सा विवावना अलंकार विवावना अलंकार तो दोस्तो यह क्या कह रहा है जहां पर बिना कारण के कार्रे होता है यानि दोस्तों कोई कारड़ नहीं है लेकिन काम हो रहाँ जहाँ पर कारड़ नहुने पर कार्य भो विनु, बिना, विन, ना दोस्तों यह हमारे क्या हैं वाचक सब्द यह बाचक सब्द बहुत ही इम्पोर्टन चीजियांई इससे आपकी पेचान हो जाती है जैसे दोस्तो बिनु पग चले बिनु पग चले सुने बिनु काना कर बिनु कर्म करे विदा नाना यानि दोस्तो बिना पेर के चल रहा है कोई चल सकता है बिना कान के सुन रहा है तो दोस्तो इस तरीके के जिस सब्द होते हैं वह हमारे विवावना अलंकार होता है यानि दोस्तों नाची अचानक ही उठे विनु परास बन मोव यानि बढ़सा दे तुम्हें दोस्तों यह सभी इसमें दिया हुआ है तो आप पढ़ सकते हैं तो अब दोस्तों लाज टैप कांसा है विशेशोक्ति अलंकार कौन सा दोस् है जैसे दोस्तों जल बीच में प्यासी जल बीच मीन प्यासी अब दोस्तों जल में मचली रह रही है वो फिर भी प्यासी है तो दोस्तों यानि कारण होने पर भी कर्म नहीं होता अब दोस्तों महां पर चीश तो है लेकिन वो प्यासी है फिर भी तो जब भी ऐसा दोस्तो तो आपको दिखें तो कौन सा लगाना विशेशोक्ति अलंकार जैसे दोस्तों ये नेनों से नीत वर्षा होती फिर भी प्यास नहीं बुश्टी तो इस तरीके के जो होते हैं हमारे वह विशेशोक्ति अलंकार होते हैं अब आता है हमारा असंगति अलंकार जहां कारण कहीं और होता है वह उसके परणाम कहीं और होता है जैसे चोट लगती है हमारे और चिलाती है ना यह दोस्तों क्या हो जाए अशंगती अलंकार हिर्द गाव मेरे पिये रगुवीरे यह दोस्तों हिर्द गाव मेरे पिये रगुवीरे अब दोस्तों आता है अपका लाष्ट अबंदुती अलंकार कौन सा अबंदुती अलंकार जहां पर अपमे को निशेद कर अपमान को इस उस्तापित किया जाए जहां पर उपमे को निशेद कर उपमान को इस्तापित किया जाए दोस्तों वहां क्या होता है हमारा अवंदुती अलंकार तो इसके एक्जांपल पढ़ देते हैं मुख नहीं चंद्रमा हैं, चरण नहीं कमल है, पहले वाली बात नेगेटिव हो दोस्तो तो हमारा अवनदुती अलंकार होता है। दोस्तो यहाँ पर आपका यह अलंकार जो subtitle है दोस्तो वूआ पको कंप्लीट हो जाता है। तो आपको बताने हैं दोस्तों वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट करके जरूल बताएं और दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिया करें चैनल सब्सक्राइब ने किया तो दोस्तों चैनल को अब सब्सक्राइब करने आपका कोर्स दोस्तों लगवाग कम्प्लिट होने को आया ह अब इसमें दोस्तों हम अगला चेप्टर करेंगे रास उससे पहले दोस्तों हम अलंकार के कोशनों को डिसकस करेंगे कोशन लेकर आएंगे और इसके दोस्तों अगर आपको PDF चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताएं आपको दोस्तो pdf प्रोवाइट करा दी जाएगी और दोस्तो वीडियो को शेयर करें अपने सभी दोस्तों में और भी वीडियो दोस्तों आपको प्रोवाइट कराई जा रही है तो उन सभी को भी देख लिया करें तो ठेंक यू ओल दवेस्ट